नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगा कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। तो कंपनीज के जो डिटेल्स है और टेक्निकली जो चार्ट पैटर्न बना है वो सारे इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा और मैं जिस तरीके से स्विंग ट्रेडिंग लेता हूँ वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और इस तरीके से अगर कभी भी ट्रेड बने तो आप उस ट्रेड को फ़ायदा के हिसाब से उठा सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इस तरीके से अपडेट और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। तो मैं शुरू करता हूँ सबसे पहले TVSMOTORS के बारे में बातचीत करने के लिए। तो टीवीएस मोटर के बारे में बात करूँ तो कंपनी लाइफ टाइम हाई पिछले दिनों में भी कर चुके थे, आज भी कंपनी कर चुके हैं। तो कंटिन्यूसली कंपनी हाई ब्रेकआउट करते जा रहा है, हाई ब्रेकआउट करते जा रहा है। तो मैं जिस एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था उस रेजिस्टेंस के ऊपर मैंने आपको बोला था कि इस लेवल ब्रेकआउट होने के बाद एक अच्छा खासा रैली दिखेगा और मेरा टारगेट हमेशा उस रेंज ब्रेकआउट होने के बाद वन टू थ्री रेशियो का रहते हैं। तो ऑलमोस्ट मुझे वन टू थ्री रेशियो का टारगेट मिल चुका है। तो फिर से इस कंपनी के ऊपर एक नया ट्रेड बनने के लिए कंपनी एक चार्ट पैटर्न क्रिएट किया है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो उससे पहले जानना है कंपनी का स्ट्रेंथ क्या है। देखिए, हमेशा स्ट्रेंथ के बारे में पता होना चाहिए, उसके बाद उस कंपनी के टेक्निकली चार्ट के ऊपर रिसर्च करना। स्ट्रेंथ मतलब कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट किस तरीके से हुआ वो देखेंगे तो ध्यान देखिए दीजिएगा, कंपनी के जो सेल्स है वो पिछले सालों की तुलना से इस बार कई गुना ज़्यादा इंक्रीज हो चुके हैं। इसे ऐसे नहीं कि कंपनी ने एक्सपेंस को मेंटेन कर किया है, एक्सपेंस भी उसी तरीके से हुआ जिस तरीके से होना चाहिए था। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी आपको अच्छा अच्छा खासा देखने को मिला। इसका मतलब एक्सपेंस करने के बाद कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अच्छा खासा देखने को मिला, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा खासा देखने को मिला। अगर कंपनी के मैं टोटल नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो 275 करोड़ से कंपनी इस बार बन चुके 336 करोड़। देखिए, कोई भी स्टॉक अगर भाग रहा है तो उसके पीछे कोई लॉजिक आपको ढूंढकर देखना है। तो लॉजिक क्या है, कंपनी अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन को इंक्रीज किया तो उसके चलते है अच्छा खासा बायर इस कंपनी के ऊपर एक्टिव हुआ और अच्छा खासा तेजी आपको देखने को मिला है। तो टीवीएस मोटर का जो मतलब म्यूचुअल फंड वाले ने कंपनी के ऊपर किस तरीके से ट्रीट करा है वो देखना जरूरी है। देखिए, कंटिन्यूअसली दिसंबर मंथ में और जून मंथ में करीबन साढ़े तीन लाख क्वांटिटी से भी ज़्यादा यहाँ पे क्वांटिटी खरीदारी किए थे। और उसके बाद देखिए फरवरी मंथ में कितना चार लाख से भी ज़्यादा, हाँ सॉरी फोर्टी वन लाख से भी ज़्यादा, यहाँ पे तीन लाख नहीं थर्टी फोर लाख के आसपास होगा। तो यहाँ पे फोर्टी वन लाख से भी ज़्यादा कंपनी क्वांटिटी के हिसाब से बेचा गया और वो भी किया कहाँ पे, फरवरी मंथ में। और अब देखेंगे तो मार्च में तेरह लाख से भी ज़्यादा क्वांटिटी सेल आउट किया गया और अप्रैल मंथ में ग्यारह लाख के आसपास कंपनी की क्वांटिटी खरीदारी किया। इसका मतलब स्टॉक में जो यहाँ पे तेजी हो रहा है वो इसी की वजह से हो रहा है, क्योंकि कंटिन्यूअसली इस तरीके से तेजी आपको अप्रैल मंथ से देखने को मिलेगा। अगर चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके जाऊँ तो आप ध्यान से दीजिए, देखिएगा यहाँ पे अप्रैल मंथ कौन सा है, मार्च अप्रैल में, तो यहाँ पे देख सकते हैं अप्रैल मंथ, अप्रैल मंथ में ही यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था और उसके बाद एक बिग रैली देखने को मिला।
तो मेरा एंटी लेवल इस रेंज के ऊपर था और मेरा स्टॉप स्टॉप लॉस छोटा सा स्टॉप लॉस था और मेरा टारगेट वन टू थ्री का था, ऑलमोस्ट टारगेट हो चुके हैं। तो मैं फिर से एंट्री लेने के लिए तैयार हो चुका हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट रेंज बन रहा है वो रेंज ऑब्वियसली एक रिक्सी जोन में बन चुके हैं, क्योंकि हायर लेवल में कंपनी यहाँ पे क्या किया, वॉल्यूम क्रिएट किया। यहाँ पे कुछ टाइम वॉल्यूम क्रिएट किया, इसका मतलब यहाँ पे कुछ लोग प्रॉफिट बुकिंग करने का कोशिश किया। जितना प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है उससे कई गुना ज़्यादा कंपनी क्या कर रहा है, यहाँ पे हाई हाई ग्रोथ यहाँ पे आ, हम, आ, मतलब हाई हाई ब्रेक यहाँ पे हो चुके हैं। इसका मतलब बायर अभी भी एक्टिव है और हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुके हैं। तो इस ब्रेकआउट लेवल के बाद मुझे लगता है ये हायर लेवल में अगर कोई भी कैंडल बने तो एक एंटी लेवल बनेगा। ऑब्वियसली एक स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस लेकर आप काम करना, इसके नीचे आप ऑब्वियसली स्टॉप लॉस लगाकर काम करना, कि यहाँ पे थोड़ा सा वॉल्यूम क्रिएट होने के बाद अगर इस लेवल को रिटेस्ट करके ऊपर साइड में जाए तो बड़ा रैली दिखेगा। अगर यहाँ पे कुछ टाइम वॉल्यूम करके नीचे साइड आएगा तो यहाँ पे स्टॉप लॉस आपको बनेगा। तो इस कंपनी के ऊपर जरूर आप स्टडी करना, उसके बाद कुछ डिसीजन जरूर लेना। सेकेंड जो कंपनी जिसके बारे में डिस्कशन करूंगा उसका नाम है AARTI industries लिमिटेड। देखिए AARTI industries लिमिटेड के बारे में बात करूँ तो कंपनी के जो फिलहाल के जो हालत है वो उतना खास नहीं है। आप कहेंगे सर क्यों? क्योंकि देखिए कंपनी की जो सेल्स का डेटा है वो 2020 से अगर डेटा को ध्यान से देखिएगा तो कंपनी 1000 करोड़, 900, 1100, 1100 करोड़, 1200 करोड़, 1300, 2000 करोड़ तक कंपनी दिसंबर 2021 में किए थे। इसका मतलब कंपनी का जो सेल्स का रिपोर्ट है वो इंक्रीजिंग मूवमेंट में नहीं है। बहुत बार प्रेशर यहाँ पे कंपनी क्रिएट कर चुके हैं और जो प्रेशर है बहुत हाई प्रेशर में देखने को मिला, क्योंकि कंपनी के ग्रोथ हमेशा थोड़ा-थोड़ा करके होना चाहिए था, मगर बीच-बीच में कंपनी ने ज़्यादा सेल, सेल्स किया और अभी कंपनी के सेल्स डाउन हो चुके हैं। और पिछले साल सालों का जो क्वार्टर्स था, मार्च का क्वार्टर, वहाँ पे कंपनी 1700 करोड़ का सेल किए थे और इस बार वो बन चुके हैं 1600 करोड़ के आसपास। इसका मतलब हाई प्रेशर यहाँ पे कंपनी क्रिएट किया और मतलब हाई सेल यहाँ पे कंपनी डिक्रीज किया। तो कंपनी के जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो 19% से बन चुके हैं 15%। देखिए एक टाइम कंपनी 22% के ऊपर भी, एक टाइम कंपनी 43% के ऊपर भी जा चुके थे, आज 15% के आसपास आ चुके हैं। इसका मतलब 3 टाइम्स कंपनी यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को डाउन कर चुके हैं और इसी के चलते कंपनी के ऊपर लगातार लगातार गिरावट का माहौल देखने को मिलता है। अगर गिरावट का माहौल आपको दिखा दूँ तो कंटिन्यूसली देखिए कंपनी के ऊपर सेल ऑफ जारी है। हायर लेवल से अगर मैं हायर लेवल से डाउन लेवल तक देखूँ तो कंपनी का जो रेंज बन रहा है वो अराउंड अराउंड देखिए 50% कंपनी क्रैश हो चुके हैं। और ये 50% क्रैश होना कंपनी के ऊपर इत, इतना आसानी से क्रैश नहीं हुआ, कंपनी के ऊपर बहुत सारा गड़बड़ी देखने को मिला। जो गड़बड़ी क्या है, कंपनी के ऊपर सेल्स का ग्रोथ कम हो जाना, कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाना और इसी के चलते है इंस्टीट्यूशन भी लगातार इस कंपनी के ऊपर सेल ऑफ किया। अगर आप अगर ध्यान से देखिएगा कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया, सेल ऑफ किया, एफ डी एस ने माल उठाना बंद कर दिया।
और इस तरीके से गिरावट का माहौल यहाँ पे बन रहा है, जिसके लिए कंपनी के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट हुआ। अभी आप कहेंगे सर कौन सा लेवल बन रहा है जिस लेवल के बाद मैं एंट्री ले सकता हूँ? देखिए जो लेवल है ये ऑब्वियसली एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के हिसाब से काम कर रहा है। तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के हिसाब से काम कर रहा है। अभी देखना है जो प्रीवियस हाई को वो कंपनी रिटेस्ट किए थे, देखिए यहाँ पे मैं एंट्री लेवल आपको यहाँ पे दिया था और मैं आपको बोला था इस लेवल तक वो जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, वही लेवल तक गया। उसके बाद देखिए बिग क्रैश हो गया, इसका मतलब सेलर बहुत एग्रेसिव है, सेलर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, लोग कंटिन्यूसली सेल अप करते जा रहे हैं। तो प्लीज़ इस कंपनी के ऊपर इतना जल्दबाजी करके एंट्री मत ले लेना। मुझे लगता है इस लेवल को वो तोड़ेगा और एक बिग फॉल फिर से देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी में जब तक रिजल्ट अच्छा ना हुए, जब तक कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा ना होगा, तब तक इस कंपनी के ऊपर प्रेशर देखने को मिलेगा। तो थर्ड जो कंपनी जिसके बारे में डिस्कशन करूँ वो है RVNL। देखिए मुझे पिछले दिनों में एक दोस्त कमेंट किए थे, सर अपने RVNL और IRFC के ऊपर बातचीत तो किए हैं मगर उसका कोई टारगेट रेशियो आपको नहीं बताया। देखिए टारगेट रेशियो आपको इसीलिए नहीं बताया क्योंकि पहले से ही टारगेट हो चुके थे और नया कोई एंट्री लेवल नहीं मिला, तो इसलिए मैं आपको साथ कोई भी शेयर नहीं किया। अगर कोई भी एंट्री लेवल फिर से मिलता है तो आपके साथ शेयर करूंगा। तो एंट्री लेवल कहाँ पे मिला था वो मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगा, क्योंकि इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न अगर सीखना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आए तो ये जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है, ये जो टेक्निकली डिटेल्स है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। वो टेक्निकल डिटेल्स क्या है चलो मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान दीजिए। यहाँ पे एक एंट्री लेवल मिला था, यहाँ पे देखिए ये जो ट्रेन लाइन है डाउन साइड का, डाउन साइड में कोई किसी भी जगह पे एंट्री क्लोजिंग हुआ, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है, एंडिंग पॉइंट इंटरेस्टिंग है। जहाँ पे एंड होगा, जहाँ पे एंडिंग होगा, उसके बाद नेक्स्ट डे में आपको बाइंग करना है। और आपका टारगेट कहाँ पर रहेगा, ऊपर साइड में जो आपको इस तरीके से लाइन दिखेगा, वो लाइन जहाँ पे क्लोजिंग होगा, जहाँ पे एंड हो जाएगा, उसी के नेक्स्ट डे में आपको क्या करना होगा, सेल करना होगा। अगर इस लेवल में कोई भी यहाँ पे बायो सेल किया है, मैं खुद तो किया हूँ, तो यहाँ पे जो सेल और बाई सेल किया गया है कितना रिटर्न मिला और वो भी आपको रिटर्न कितना मिला आप देख सकते हैं 117% का रिटर्न, मतलब इसका फंड आपका डबल हो चुके हैं और वो भी कि, कितने दिनों में, 68 डेज में, दो मंथ के अंदर अंदर। सेम टू सेम IRFC का भी आपको बंद दे, देखने को मिला था। IRFC में यहाँ पे एक बार और यहाँ पे एक बार, दो बार आपको मौका मिला। देखिए दो बार आपको मौका मिलेगा तो आप एवरेज कर सकते हैं। हाँ, आपका फंड का दो से तीन परसेंट से ज़्यादा निवेश कभी भी किसी भी कंपनी के ऊपर स्विंग ट्रेडिंग के ऊपर नहीं लगाना। तो देखिए यहाँ पे जो लेवल बना उस लेवल से हाई लेवल कहाँ से बना, इस लेवल तक क्लोजिंग पीरियड देखने को मिला। तो मैं अगर डाउन साइड से टॉप लेवल तक देखूँ तो अराउंड अराउंड 32% का रिटर्न मिला और वो भी 37 डेज में। इसका मतलब एक मंथ में ही कंपनी आपको 30% का रिटर्न दिया। देखिए इस तरीके से स्विंग ट्रेडिंग आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए, मैं आपको टेक्निकली चार्ट पैटर्न जरूर सिखाऊंगा।
लास्ट जो कंपनी जिसका नाम है गुलशन पॉली लिमिटेड, जिस कंपनी ने एक अच्छा खासा धमाका परफॉर्मेंस किया। आप देखेंगे इसका चार्ट पैटर्न कोविड के बाद कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया। कोविड के टाइम में सिर्फ फोर्टी रुपीज़ के आसपास इस कंपनी का शेयर था। आज कंपनी का प्राइस ढाई सौ में चल रहा है। कंपनी हाई किए थे करीबन चार सौ रुपीज़ के आसपास। तो कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट किया। वो अनाउंसमेंट क्या है, one is to one is to five ratio का यहाँ पे टोटली bonus देने वाला है। हर पाँच शेयर में कंपनी आपको एक शेयर एक्स्ट्रा बेनिफिट में देगा। इसका मतलब आपकी इस कंपनी का 500 शेयर है तो एक्स्ट्रा आपको 100 शेयर मिल जाएगा, आपको कुल मिलाकर 600 शेयर हो जाएगा। तो इस तरीके से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। और ये वीडियो कोई भी रिकमेंडेशन वीडियो नहीं था, टेक्निकली चार्ट पैटर्न में इसीलिए सिखा रहा हूँ क्योंकि आप खुद थोड़ा सा एनालिसिस करके इस कंपनी, इस सारे कंपनीज के ऊपर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उसके लिए कुछ चीज़ को आपको ज़रूर स्टडी करना पड़ेगा, उसके बाद इस तरीके से आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और इसी तरीके से इन डेप्थ डिटेल्स जानना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिए, टेलीग्राम को भी ज्वाइन करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।